डूक्टर केडी आईज होस्पिटल आपकी आखों का हम रखेंगे खयाल मुकेश अगनी होतरी ने उन्हें युबती के मर्द्र मामले को गुरिय मामले की पुनरा वृती करार दिया है मुकेश अगनी होतरी ने गगरेड के एक आश्रम में पेशा इस मामले को दिल देहला देने वाली घटना करार दिया है उन्होंने कहा कि परदेश सरकार बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा देती है लेकिन इस मामले में तो बेटी पढ़ भी रही थी लेकिन उसे बचाया नहीं जा सका जिससे परदेश में कानून व्यवस्ता की बदहाल स्थीती का अंदाजा लगाया जा सकता है लेकिन आप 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 जो है एक्शन नहीं करना चाहते है मुक्खे मंतरी जो है एक्शन नहीं करना चाहते है इसलिए हमने डीजीपी को भी पत्तर लिखा है बहरी मन से अब देखते हैं ऐसे अगर दत्रों में बैटने के लिए अपसर लगाने है अगर मौके पे अपसरों नहीं जाना ही नहीं है अगर चार दिन से एक गुड़िया लापता है और उसको ढूडने का प्रियास ही नहीं हो रहा है और चार दिन के बाद पता लगता है कि इस इस इस्थानी लोगों के दवाब में कि जो उसको जो है मंदिर के पिशवाडे में एक बैग में डालके दफन कर दिया और उसका गला रेद दिया गया तो इससे दुग्द बात क्या हो सकती है बहुत ही उन्हा जो है हिमाचल परदेश की अपराद की राजधानी बना दिया इन्हों